Bihar board matric परीक्षा में अब बस कुछ ही दिनों का समय शेष बच गया है। ऐसे में अगर अभी तक आप लोग बेहतरीन रूप से तैयारी नहीं किए हैं तो आज का यह वीडियो आपकी तैयारी में बहुत ज़्यादा मदद करेगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको सामाजिक विज्ञान से संबंधित 80 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताएंगे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि सामाजिक विज्ञान के परीक्षा में कुल 80 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे उसमें से बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो यदि आप लोग आज का यह वीडियो, आज के इस लाइव टेस्ट में यदि आप लोग शुरू से लेकर के अंत तक जुड़े रहते हैं तो समझिए कि आपका Social science में बहुत ज़्यादा फायदा होगा। यदि आप लोग चाहते हैं कि Social science में ज़्यादा फायदा हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं, लेकिन इसके पहले यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए सबसे पहले नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यूरोपीय सभ्यता का पालना किसे कहा जाता था। जल्दी से बताइए पहला नंबर क्वेश्चन। हम जैसे ही प्रश्न पढ़ेंगे तो इसका जवाब यदि आपको पता होगा तो नीचे लाइव चैट या फिर कमेंट में इसका जवाब आप लोग बताते चलिएगा। तो चलिए पहला नंबर क्वेश्चन, यूरोपीय सभ्यता का पालना किसे कहा जाता था? तो पहला का सही जवाब हो जाएगा यूनान को। पहला का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि 1917 ईस्वी की रूसी क्रांति के समय किस जार का शासन था? तो दूसरा का सही जवाब क्या होगा? तो दूसरा का सही जवाब हो जाएगा जार निकोलस द्वितीय, यानी दूसरा का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वियतनाम में रहने वाले फ्रांसीसी नागरिकों को क्या कहा जाता था? तो तीसरा का सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा कि वियतनाम में रहने वाले जितने सारे भी फ्रांसीसी नागरिक थे उन्हें क्या कहा जाता था? तो कोलोन कहा जाता था। तीसरा का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए हम लोग चौथे नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले हम आपसे बस एक रिक्वेस्ट करेंगे कि जो भी स्टूडेंट बेहतरीन रूप से प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो बेहतरीन रूप से प्रैक्टिस के लिए आप सभी student board Mantra dot in Google में जाकर के सर्च कर लीजिएगा और वहां पर बोर्ड मंत्रा जो वेबसाइट आपके सामने खुलेगा, इस वेबसाइट के माध्यम से आप लोग हर एक सब्जेक्ट की तैयारी, हर एक सब्जेक्ट का प्रैक्टिस बेहतरीन रूप से कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको सारे स्टडी मटेरियल बिल्कुल फ्री में उपलब्ध हो जाएंगे, जिससे कि आप लोग बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। तो आप लोग जरूर जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में हम आपको बोर्ड मंत्रा का लिंक भी दे दिए हैं। अब चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किस खनिज को उद्योगों की जननी माना गया है? तो चौथा का सही जवाब हो जाएगा कि लोहा को उद्योगों की जननी कहा जाता है। चार का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन, गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण हुआ था।
गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण कितना वर्ष पूर्व हुआ था? तो ध्यान रखिएगा कि गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण 20 करोड़ वर्ष पूर्व हुआ था। पाँच का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन, भारत में किस प्रकार की कृषि की प्रधानता है? तो छह का सही जवाब हो जाएगा जीवन निर्वाहक कृषि, क्योंकि भारत में जो भी कृषि होते हैं सिर्फ जीवन निर्वाह के लिए ही होते हैं, इसलिए भारत की कृषि को जीवन निर्वाहक कृषि कहा जाता है। छह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन, इनमें सत्ता की साझेदारी का एक सही लाभ क्या है? सातवां नंबर क्वेश्चन, सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा सात का सही जवाब हो जाएगा कि सत्ता की साझेदारी का सही लाभ होता है कि दो समुदायों के मध्य टकराव कम होता है, यानी कि दो समुदाय के बीचों के लोग आपस में कम टकराते हैं, आपस में कम उलझते हैं। यह कैसे संभव होता है? तो सत्ता की साझेदारी के कारण ही। तो सात का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन, नगर निगम के मुख्य प्रशासक को क्या कहा जाता है? तो आठ का सही जवाब क्या होगा आप लोग जल्दी से बताइए। तो आठ का सही जवाब हो जाएगा कि नगर निगम के मुख्य प्रशासक को नगर आयुक्त कहते हैं। आठ का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन, जीवन को भौतिक गुणवत्ता का सूचक है। जीवन के भौतिक गुणवत्ता का सूचक कौन है? तो नौ का सही जवाब हो जाएगा जीवन प्रत्याशा, मौलिक साक्षरता और शिशु मृत्यु दर, यानी कि यह तीनों ऑप्शन सही है, तो इसका मतलब कि डी नंबर ऑप्शन सही होगा इनमें से सभी। नौ का डी नंबर ऑप्शन ध्यान रखिएगा। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन, मुद्रा के प्रमुख कार्य क्या हैं? तो आप लोग मुद्रा के कार्य के बारे में पढ़े हैं, हम आपको अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स में पढ़ा चुके हैं कि मुद्रा के प्रमुख कार्य कौन-कौन से होते हैं। तो दस का सही जवाब हो जाएगा विनिमय का माध्यम, मूल्य का संचय और मूल्य का मापक, यानी कि तीनों ऑप्शन सही है, इसलिए दस का सही जवाब हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन इनमें से सभी। अब चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन, कह रहा है कि मेजनी का संबंध किस संगठन से था? ग्यारह नंबर क्वेश्चन, तो आप सभी लोग जानते हैं कि मेजनी का संबंध जो था वह कार्बोनरी संगठन से था, तो ग्यारह का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। अब चलिए बारह नंबर क्वेश्चन, कह रहा है कि रूस में जार का अर्थ क्या होता है? रूस में जार का अर्थ क्या होता है? तो रूस में जार का अर्थ होता है रूस का सम्राट, यानी बारह का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। जैसे आप लोग देखते हैं कि जार निकोलस द्वितीय, जार निकोलस तृतीय, जार निकोलस प्रथम, तो यहाँ पर जो जार का अर्थ होता है वही सम्राट होता है, ध्यान रखिएगा। बाकी जो राजा का नाम होता है निकोलस द्वितीय, निकोलस प्रथम, लेकिन जो पहले जार लगता है तो जार कहने का मतलब सम्राट ही होता है। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन, होआ होआ आंदोलन किस प्रकृति का था? तो तेरह का सही जवाब कौन होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि होआ होआ आंदोलन क्रांतिकारी धार्मिक प्रवृत्ति का था। तेरह का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन, भारत में खिलाफत आंदोलन कब शुरू हुआ? तो आप लोग जल्दी से बताइए भारत में खिलाफत आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो चौदह का सही जवाब हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन 1920 ईस्वी। यहाँ पर एक छूट गया है, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर एक छूट गया है 1920 ईस्वी, आप लोग सही आंसर लगा लीजिएगा। यहाँ पर एक छूट गया है, सिर्फ 920 लिखा हुआ है, बल्कि 1920 होगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन, उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में भारत में पहला जूट मिल किस शहर में स्थापित किया गया था? आप लोग जल्दी से बताइए उन्नीस सौ में भारत में पहला जूट मिल किस शहर में स्थापित किया गया था? तो पंद्रह का सही जवाब हो जाएगा कोलकाता में। पंद्रह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा, आप लोग ध्यान रखिएगा। अब चलिए हम लोग 16 नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो 16 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण हुआ? तो 16 का सही जवाब हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, क्योंकि पूंजीपति वर्ग के द्वारा श्रमिक वर्ग का भी शोषण हुआ था, मध्यम वर्ग का भी शोषण हुआ था और जो कृषक वर्ग थे उनका भी शोषण हुआ था। इसलिए 16 का सही जवाब हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, उपयुक्त सभी, ध्यान रखिएगा। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन, प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? तो इसके बारे में भी हम आपको बताए थे कि बहुत समय पहले यानी कि प्राचीन काल में एशिया और यूरोप का जो व्यापार होता था वह रेशम मार्ग से होता था। सत्रह का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन, गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? तो अठारह का सही जवाब क्या होगा? तो इसका डी नंबर ऑप्शन सही होगा कि गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम बाइबल नामक पुस्तक की छपाई की। चलिए उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन, बहुत ही ज़्यादा हल्का क्वेश्चन है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है। राष्ट्रपिता के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जवाब हम उम्मीद करते हैं कि 100% स्टूडेंट सही बताएंगे। या बच्चा क्लास का सवाल है कि राष्ट्रपिता के नाम से किसे जाना जाता है, तो महात्मा गांधी को। उन्नीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए बीसवां नंबर क्वेश्चन, कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर करके आया? तो बीस का सही जवाब क्या होगा? मध्यम वर्ग। ध्यान रखिएगा, जो मध्यम वर्ग के लोग थे वही बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर करके सामने आया। चलिए इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन, जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय क्या होता है? चलिए जल्दी से बताइए इक्कीस नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा। जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय क्या होता है? तो हमारा अभिप्राय होता है कि समाज द्वारा स्त्रियों और पुरुषों को दी गई असमान भूमिका, क्योंकि पुरुषों को ज़्यादा भूमिका दिया जाता है, स्त्रियों को कम भूमिका दिया जाता है, उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं? लैंगिक विभाजन बोलते हैं, यानी कि लिंग के आधार पर भेदभाव। चलिए लिंग के आधार पर विभाजन ही लैंगिक विभाजन कहलाता है। चलिए बाईसवां नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन संघ राज की विशेषता नहीं है? बाईस नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो यहाँ पर बाईस का सही जवाब हो जाएगा इकहरी शासन व्यवस्था। निम्नलिखित में कौन संघ राज की विशेषता नहीं है? तो इकहरी शासन व्यवस्था, आप लोग ध्यान रखिएगा। अब उसके बाद तेईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो यह भी बहुत ज़्यादा आसान है, आप लोग जरूर याद किए होंगे कि संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? तो जयप्रकाश नारायण ने। तो तेईस का डी नंबर ऑप्शन सही होगा, क्योंकि संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व भी कौन कर रहे थे? जयप्रकाश नारायण ही कर रहे थे। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन सी एक बात लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अनुरूप नहीं है? तो यहाँ पर जो डी नंबर ऑप्शन सही होगा, क्योंकि देख लीजिए बहुसंख्यकों का शासक, आप सभी लोग जानते हैं कि जो बहुसंख्यक होते हैं सिर्फ उन्हीं का शासन नहीं चलता है, जो अल्पसंख्यक होते हैं उनका भी शासन चलता है। तो यहाँ पर जो डी नंबर ऑप्शन है कि बहुसंख्यकों का शासन, यह लोकतांत्रिक व्यवस्था के अनुरूप नहीं बात कहा गया है, तो चौबीस का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा।
अब चलिए पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन, भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है, निम्नलिखित में किस चीज़ में यह घोषणा की गई है? तो 25 का सही जवाब हो जाएगा कि यह घोषणा प्रस्तावना में है। 25 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन, यह जितने सारे भी क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन बताइए, किस लोकसभा चुनाव के बाद महिलाओं की भागीदारी 10% से अधिक हो गई है? तो 26 का सही जवाब क्या होगा? तो आप सभी स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, 26 का सही जवाब होगा 15वीं लोकसभा चुनाव के बाद महिलाओं की भागीदारी 10% से अधिक हो गई है। तो 26 का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए हम लोग 27 नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले हम आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे कि अभी तक जितने सारे भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इसमें से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि अभी तक इस क्लास को, इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं। तो हम उनको एक सेकंड का समय देते हैं, क्योंकि लाइक करने में आधा सेकंड लगता है भाई। आप सभी स्टूडेंट जल्दी से इस वीडियो को, इस लाइव सेशन को लाइक कर दीजिए और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने ग्रुप्स में, अपने दोस्तों के बीच शेयर भी कर दीजिए, ताकि अभी आप लोग जितनी संख्या में हैं उससे दुगने संख्या में यहाँ पर लोग आएँ और आप लोगों के साथ आकर के तैयारी करें। तो चलिए फटाफट से आप लोग जल्दी से लाइक करिए, तो देखते हैं कितने सारे स्टूडेंट अभी हमारे पास जुड़े हुए हैं। फटाफट से आप लोग लाइक करिए। 26 नंबर क्वेश्चन सही जवाब बी नंबर ऑप्शन होगा और जल्दी से आप लोग लाइक करिए। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि आप सभी स्टूडेंट लाइक जरूर कर लिए होंगे। चलिए सत्ताईसवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। 27 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन राष्ट्रीय दल है? राष्ट्रीय दल कहने का मतलब कि जो पूरे देश में चुनाव लड़ता हो, तो यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन राष्ट्रीय दल है, भारतीय जनता पार्टी। तो 27 का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए 28वां नंबर क्वेश्चन, लोकतंत्र का प्राण किसे कहा गया है? लोकतंत्र का प्राण, तो ध्यान रखिएगा लोकतंत्र का प्राण राजनीतिक दल को कहा गया है। 28 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 29 नंबर क्वेश्चन, भारत में संघ एवं राज्यों के बीच अधिकारों का विभाजन कितनी सूचियों में हुआ है? तो 29 का सही जवाब हो जाएगा 3 सूचियों में हुआ है। 29 का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए तीसवां नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन लोकतंत्र में रंग भेद के विरोधी नहीं थे? तो 30 का सही जवाब हो जाएगा जेड गुड्डी। ध्यान रखिएगा, क्योंकि रंग भेद के विरोधी मार्टिन लूथर किंग भी थे, महात्मा गांधी भी थे और ओलंपिक धावक टोनी स्मिथ और जॉन कॉलिन्स, यह दोनों था। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर कौन नहीं थे, तो जेड गुड्डी नहीं थे। 30 का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। अब चलिए 31 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि सासाराम नगर का विकास कब हुआ था? तो ध्यान रखिएगा 31 का सही जवाब हो जाएगा मध्य युग में। सासाराम नगर का विकास मध्य युग में हुआ था। चलिए 32 नंबर क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि अविभाजित बिहार में निम्नलिखित में कौन एकमात्र नियोजित नगर था? यह क्वेश्चन आपको क्वेश्चन बैंक में भी मिल जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत बार Bihar board के परीक्षा में यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो चलिए 32 नंबर क्वेश्चन सही जवाब क्या होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा 32 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, जमशेदपुर। ध्यान रखिएगा अविभाजित बिहार में, यानी कि जब बिहार से झारखंड अलग नहीं हुआ था उस समय यहाँ पर एकमात्र नियोजित नगर कौन था? तो जमशेदपुर था। बत्तीस का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए हम यहाँ पर देख रहे हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स लेकर के यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं। हम जैसे ही प्रश्न पढ़ते हैं आप लोग इसका जवाब दे रहे हैं, हमारे लिए बहुत खुशी की बात है। आप लोगों की तैयारी इतनी अच्छी चल रही है। उम्मीद करते हैं कि सारे क्वेश्चन का जवाब आप लोग सही सही बता रहे होंगे। ऐसे लास्ट में हम आपसे जरूर पूछेंगे कि कितने क्वेश्चन का सही जवाब आप लोग दे पाए हैं, लेकिन कोशिश करना है कि सोच समझ करके अच्छे से सही सही जवाब देना है। इस प्रकार का फीलिंग होना चाहिए कि यहाँ पर जो हमसे 80 क्वेश्चन पूछा जा रहा है हमारे परीक्षा में पूछा जा रहा है। ऐसा कभी मत सोचिएगा कि हम घर बैठ करके यह टेस्ट दे रहे हैं। हमेशा अपने मन में यह विचार करिए कि हम एग्जाम हॉल में बैठे हुए हैं और एग्जाम हॉल में बैठ करके हम एग्जाम दे रहे हैं, क्वेश्चन पेपर हमारे सामने है और इसका बिल्कुल सही सही जवाब हमको बताना है। तो इस प्रकार का यदि आपके मन में फीलिंग आएगा तो आप लोग बिल्कुल सही सही जवाब दे पाएंगे और आपको परीक्षा के जैसा अनुभूति प्राप्त होगा। तो इसलिए आप लोग ध्यान से कंसंट्रेट होकर के इस लाइव टेस्ट को बने रहिए, इस लाइव टेस्ट को आगे बढ़ाते रहिए और क्वेश्चन का आंसर देते रहिए। चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन बताइए, पटना हवाई अड्डा का नाम क्या है? तो तैंतीस का सही जवाब हो जाएगा जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, यानी तैंतीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन, Bihar में रज्जू मार्ग कहाँ है? हम आपको बताए थे कि Bihar में रज्जू मार्ग राजगीर में है, तो चौंतीस का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन बताइए, Bihar में खनिज तेल की संभावना किस क्षेत्र में ज़्यादा है? तो यहाँ पर पैंतीस का सही जवाब हो जाएगा उत्तर Bihar मैदान क्षेत्र में। ध्यान रखिएगा, कहीं कहीं पर आपको किताब में मिल जाएगा हिमालय क्षेत्र में, तो हिमालय क्षेत्र तो गलत होगा, उत्तर Bihar मैदान में अगर लिखेंगे तो यह ज़्यादा सटीक जवाब होगा। तो पैंतीस का सही जवाब बी नंबर ऑप्शन। चलिए अब छत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कांवर झील स्थित है, तो जल्दी से बताइए कांवर झील किस जिला में स्थित है? तो छत्तीस का सही जवाब क्या होगा? बेगूसराय जिला में। कांवर झील कहाँ स्थित है? तो बेगूसराय में स्थित है। अब चलिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन, संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है? तो बताइए सैंतीस का सही जवाब क्या होगा? संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है? तो यहाँ पर सैंतीस का सही जवाब हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन कि संजय गांधी जैविक उद्यान पटना में है। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन, सही जवाब बिल्कुल आपको बताना है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और पहले भी यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो बताइए अड़तीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सड़कों का एक वर्ग नहीं है? तो अड़तीस का सही जवाब क्या होगा? ध्यान रखिएगा पूर्व पश्चिम गलियारा, क्योंकि एक्सप्रेस वे सड़कों का एक वर्ग है, स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग सड़कों का एक वर्ग है और सीमांत सड़क भी सड़कों का एक वर्ग है, लेकिन पूर्वी पश्चिमी गलियारा सड़कों का एक वर्ग नहीं है। तो अड़तीस का ए ऑप्शन ही सही होगा। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन, जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होता है वह देश क्या कहलाता है? तो जाहिर सी बात है कि जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होता है वह देश क्या कहलाएगा? तो विकसित देश कहलाएगा। तो उनचालीस का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा।
चलिए 40 नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? तो 40 का सही जवाब क्या होगा? तो आप सभी स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, 40 का सही जवाब हो जाएगा गोवा का। ध्यान रखिएगा, गोवा का प्रति व्यक्ति आय सबसे ज़्यादा है। अब चलिए 41 नंबर क्वेश्चन फटाफट से, इसी तरह से आप लोग हमारे साथ बने रहिए और लाइव टेस्ट देते रहिए ताकि आपको भी टेस्ट देने में मज़ा आ जाए। चलिए 41 नंबर क्वेश्चन बताइए, निम्नलिखित में कौन मुद्रा का कार्य नहीं है? 41 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन मुद्रा का कार्य नहीं है? तो 41 का सही जवाब हो जाएगा उत्पादन। ध्यान रखिएगा, विनिमय का माध्यम मुद्रा का कार्य है, मूल्य का मापक मुद्रा का कार्य है और मूल्य संचय भी मुद्रा का कार्य है, लेकिन उत्पादन मुद्रा का कार्य नहीं है। तो 41 का डी ऑप्शन ही सही होगा। बहुत सारे स्टूडेंट यह कमेंट कर रहे थे कि सर कब कब क्लास चलता है, तो हम आपको बता दें कि सुबह में 7 बजे आपका लाइव टेस्ट लिया जाता है। सुबह में 7 बजे लाइव टेस्ट होता है, इसमें आप लोग जरूर जुड़िएगा, हर एक सब्जेक्ट का लाइव टेस्ट होता है। उसके बाद फिर दोपहर में 11 बजे इंग्लिश का क्लास चलता है। दोपहर में 11 बजे किस चीज़ का क्लास चलता है? तो इंग्लिश का क्लास चलता है। उसके बाद शाम में 7 बजे क्या होता है, हर एक सब्जेक्ट का हम आपको तैयारी कराते हैं जैसे अभी करा रहे हैं। और उसके बाद रात में 8 बजे आप लोग ध्यान रखिएगा मैथ का क्लास चलता है। तो यह वर्तमान में अभी यह 4 क्लास चल रहा है जिसके माध्यम से हम आपको तैयारी करवा रहे हैं और बहुत ही बेहतरीन क्लास है, जहां पर अगर आप लोग डेली आते हैं, डेली प्रैक्टिस करते हैं, डेली क्लास ज्वाइन होते हैं तो बिल्कुल बेहतरीन तैयारी होगी। और हम दावा के साथ कहते हैं कि आपका परीक्षा में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, चाहे वह ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन हो या फिर सब्जेक्टिव का हो। चलिए 42 नंबर क्वेश्चन बताइए, बातें तो हम लोग अंत में भी कर लेंगे। 42 नंबर क्वेश्चन, भारत का केंद्रीय बैंक कौन है? तो 42 का सही जवाब हो जाएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। भारत का केंद्रीय bank reserve bank of India है। अब 43 नंबर क्वेश्चन, ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो यहाँ पर 43 नंबर क्वेश्चन, ऊर्जा का मुख्य स्रोत इनमें से सभी हो जाएगा। ऐसे आप सभी लोग जानते हैं कि ऊर्जा का मुख्य स्रोत, सबसे बड़ा स्रोत जो है वह क्या है? सूर्य है। लेकिन यहाँ पर सूर्य तो ऑप्शन में नहीं है, तो इनमें से सभी हो जाएगा, यानी कि कोयला भी, पेट्रोलियम भी और विद्युत भी। चलिए 44 नंबर क्वेश्चन, आर्थिक विकास संबंधित होता है। आर्थिक विकास किस चीज से संबंधित होता है? तो 44 का सही जवाब हो जाएगा परिमाणात्मक गुणांक से भी, ध्यान रखिएगा परिमाणात्मक परिवर्तन से भी और गुणात्मक परिवर्तन से भी। 44 का ए और बी दोनों सही होगा, यानी कि सी नंबर ऑप्शन दोनों ए और बी। चलिए 45 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में किसे बाढ़ से अधिक हानि होती है? तो बाढ़ से तो फसल की भी हानि होती है, पशुओं की भी और भवनों की भी, यानी कि इसका डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए 46 नंबर क्वेश्चन, सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने का मुख्य कारण क्या है? तो संचार व्यवस्था कब बाधित होता है? जब केबल टूट जाता है। केबल कहने का मतलब कि जब तार ही टूट जाता है, तो 46 का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए 47 नंबर क्वेश्चन, आग से जलने की स्थिति में किस प्राथमिक उपचार की आवश्यकता होती है? तो 47 का सही जवाब हो जाएगा कि जहां पर आग से जल गया हो वहां पर ठंडा पानी डालना चाहिए, हमारे लिए यही प्राथमिक उपचार है। तो 47 का ए ऑप्शन सही होगा।
चलिए 48 नंबर क्वेश्चन, भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को क्या कहा जाता है? यह वाला क्वेश्चन तो मोस्ट वीवीआई है, इसको आप लोग तो एकदम दिमाग में बैठा लीजिए, हर हाल में आएगा कि भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को अधिकेंद्र कहते हैं। 48 का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए उनचास नंबर क्वेश्चन बताइए, मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही ज़्यादा आसान प्रश्न है कि मजदूर दिवस कब मनाया जाता है, तो एक मई को, उनचास का बी ऑप्शन सही होगा। चलिए पचासवां नंबर क्वेश्चन, हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? जल्दी से बताइए, पचास नंबर क्वेश्चन, हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? तो पुर्तगाली थे। पचास का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए इक्यावन नंबर क्वेश्चन बताइए, गदर पार्टी की स्थापना किसने की और कब की? गदर पार्टी की स्थापना किसने की और कब की? तो ध्यान रखिएगा लाला हरदयाल ने 1913 ईस्वी में। इक्यावन का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। अब चलिए बावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब और किसने की? तो बावन का सही जवाब क्या हो जाएगा? ध्यान रखिएगा 1925 ईस्वी में के बी हेडगेवार ने। बावन का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए तिरपन नंबर क्वेश्चन, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा अधिक सिंचाई। तिरपन का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए चौवन नंबर क्वेश्चन, बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार है? बताइए जल्दी से, बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार है? तो चौवन का सही जवाब हो जाएगा सात दशमलव चार प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में। चौवन का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए पचपन नंबर क्वेश्चन, भारत में किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा स्टेशन स्थापित किया गया था? तो पचपन का सही जवाब हो जाएगा क्या? जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताइए, किस जगह पर पहला परमाणु ऊर्जा स्टेशन केंद्र स्थापित किया गया? तो तारापुर में। पचपन का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन, निम्नांकित में कहाँ जूट के कारखाने स्थापित हैं? छप्पन नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो छप्पन का सही जवाब हो जाएगा कटिहार में। ध्यान रखिएगा, जूट के कारखाने कहाँ स्थापित हैं? तो कटिहार जिला में। चलिए संतावन नंबर क्वेश्चन, मानचित्र में मैदान को किस रंग से दिखलाया जाता है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि मैदान, खुला मैदान हरा भरा होता है, इसलिए मानचित्र को, इसलिए मानचित्र में मैदान को हरे रंग से दिखलाया जाता है। संतावन का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए अंठावन नंबर क्वेश्चन, सबसे अधिक आबादी वाला जिला कौन है? अंठावन नंबर क्वेश्चन, सबसे अधिक आबादी वाला जिला कौन है? तो अंठावन का सही जवाब हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन पटना। अंठावन का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए उनसठ नंबर क्वेश्चन, बिहार में रेल परिवहन का शुभारंभ कब से माना जाता है? तो उनसठ का सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा 1860 ईस्वी से। उनसठ का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए साठ नंबर प्रश्न, बिहार राज्य की कितनी प्रतिशत जनसंख्या कृषि कार्य में लगी हुई है?
बिहार राज्य की। तो आप सभी लोग जानते हैं कि बिहार एक कृषि प्रधान राज्य है, इसलिए बिहार राज्य की 80% जनसंख्या कृषि कार्य में लगी हुई है। 60 का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए इकसठ नंबर क्वेश्चन, पारादीप पतन किस राज्य में स्थित है? तो इकसठ का सही जवाब क्या होगा? ध्यान रखिएगा पारादीप पतन जो है वह उड़ीसा में स्थित है। इकसठ का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए बासठ नंबर क्वेश्चन बताइए, गेहूं उत्पादन में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? बासठ नंबर क्वेश्चन, गेहूं के उत्पादन के मामले में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो ध्यान रखिएगा गेहूं उत्पादन में दूसरा स्थान है। बासठ का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तिरसठ नंबर क्वेश्चन, किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है? तिरसठ नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो तिरसठ का सही जवाब डी नंबर ऑप्शन होगा, ब्रिटेन में। किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है? तो ब्रिटेन में। तिरसठ का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। अब चौंसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जनता दल यूनाइटेड पार्टी का गठन कब हुआ? जेडीयू, जल्दी से बताइए, जनता दल यूनाइटेड पार्टी का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। चौंसठ का बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए पैंसठ नंबर क्वेश्चन, भारतीय जनता पार्टी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय जनता पार्टी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो अटल बिहारी वाजपेयी थे। पैंसठ का डी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए छियासठ नंबर क्वेश्चन, चिपको आंदोलन निम्नलिखित में किससे संबंधित है? छियासठ का सही जवाब क्या होगा बताइए। और यह वाला क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण है क्योंकि बहुत बार आपके परीक्षा में पूछा भी जा चुका है और इस वर्ष भी संभावना है कि पूछा ही जाएगा। तो बताइए चिपको आंदोलन निम्नलिखित में किससे संबंधित है? तो छियासठ का सही जवाब हो जाएगा पेड़ काटने के विरोध में। आप सभी लोग जानते हैं कि जब पेड़ को काटा जा रहा था उस समय सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में सभी औरतें पेड़, जो पेड़ था उसके साथ चिपक गई थी ताकि पेड़ को न काटा जाए। तो छियासठ का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए सड़सठ नंबर क्वेश्चन, दल बदल कानून निम्नलिखित किस पर लागू होता है? तो सड़सठ का सही जवाब हो जाएगा सांसदों और विधायकों पर दल बदल कानून लागू होता है। चलिए अड़सठ नंबर क्वेश्चन, बिहार में पंचायती राज संस्थाएं हैं। अड़सठ का सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा अड़सठ का सी नंबर ऑप्शन सही होगा, तीन स्तरीय। बिहार में पंचायती राज संस्था तीन स्तरीय है। चलिए उनहत्तर नंबर क्वेश्चन, इंदिरा गांधी ने 25 जून और कब ईस्वी का नाम यहाँ पर भरना है, आपातकाल की उद्घोषणा की थी। यानी कि इंदिरा गांधी ने आपातकाल की उद्घोषणा कब की थी? तो उनहत्तर का सही जवाब क्या होगा? ध्यान रखिएगा 25 जून 1975 ईस्वी को। तो उनहत्तर का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए सत्तर नंबर क्वेश्चन, शिक्षा संविधान को खाली स्थान सूची का विषय है। जो शिक्षा संविधान है, जो शिक्षा है वह संविधान के किस सूची का विषय है? तो ध्यान रखिएगा जो शिक्षा है वह समवर्ती सूची का विषय है।
70 का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चलिए इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिणाम क्या है? तो इकहत्तर का सही जवाब हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, अलगाववाद। क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिणाम क्या है? अलगाववाद, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए बहत्तर नंबर क्वेश्चन बताइए, व्यावसायिक बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? बहत्तर नंबर क्वेश्चन, तो बहत्तर का सही जवाब हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। व्यावसायिक बैंक का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया। चलिए तिहत्तर नंबर क्वेश्चन, पार्ले समूह के थम्सअप ब्रांड को, थम्सअप जिसको आप लोग कोल्ड ड्रिंक बोलते हैं ना, कोल्ड ड्रिंक पीते हैं कि थम्सअप पी रहे हैं, तो थम्सअप ब्रांड को किस बहुराष्ट्रीय कंपनी ने खरीद लिया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कोका कोला कंपनी ने। जो पहले कोका कोला कंपनी था वो वहीं थम्सअप ब्रांड को भी खरीद लिया है। अब तो स्प्राइट को भी कोका कोला ही खरीद लिया है। चलिए चौहत्तर नंबर बताइए, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? चौहत्तर नंबर क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? तो इसका सही जवाब हो जाएगा उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में। चौहत्तर का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए पचहत्तर नंबर क्वेश्चन बताइए, गरीबी ही गरीबी को जन्म देती है, यह कथन किसका है? पचहत्तर नंबर क्वेश्चन और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। जिस क्वेश्चन को हम वीवीआई बोल देते हैं उस पर आप लोग थोड़ा विशेष ध्यान रखिएगा, क्योंकि वह आपके परीक्षा में पूछा जाएगा। तो आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए, गरीबी ही गरीबी को जन्म देती है, यह कथन किसका है? तो पचहत्तर का सही जवाब हो जाएगा रैगनर नर्स का यह कथन है कि गरीबी ही गरीबी को जन्म देती है। चलिए छिहत्तर नंबर क्वेश्चन, Bihar में प्राथमिक सहकारी कृषि साख समितियों की संख्या कितनी है? जल्दी से बताइए छिहत्तर नंबर क्वेश्चन। तो छिहत्तर का सही जवाब हो जाएगा अड़सठ सौ इकतालीस। छिहत्तर का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए सतहत्तर नंबर क्वेश्चन, किस क्षेत्र को द्वितीयक क्षेत्र कहा जाता है? किस क्षेत्र को द्वितीयक क्षेत्र कहा जाता है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि उद्योग क्षेत्र को द्वितीयक क्षेत्र कहते हैं। प्राथमिक क्षेत्र में कृषि क्षेत्र आता है, द्वितीयक क्षेत्र में उद्योग क्षेत्र आता है और तृतीयक में सेवा क्षेत्र आता है। तो यहाँ पर द्वितीयक पूछा जा रहा है तो उद्योग क्षेत्र हो जाएगा। चलिए सता, उसके बाद अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, देश में जिला फॉर्मों की संख्या कितनी है? अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, देश में जिला फॉर्मों की संख्या कितनी है? तो अठहत्तर का सही जवाब हो जाएगा छः सौ बेरासी। आप लोग ध्यान रखिएगा, यहाँ पर मिस्टेक से बीच में पाँच आ गया है, छः सौ बेरासी होगा, छः सौ बेरासी। जिला फॉर्मों की संख्या कितना है? छः सौ बेरासी है। चलिए उनासी नंबर क्वेश्चन, किस देश की सीमा Bihar से जुड़ी हुई है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि नेपाल Bihar के बगल में है, इसलिए नेपाल की जो सीमा है वह Bihar से जुड़ी हुई है। चलिए अब हम लोग सबसे अंतिम क्वेश्चन देखेंगे, 80 नंबर क्वेश्चन। लेकिन इसके पहले एक बार फिर से हम आपको बता देना चाहते हैं कि अभी जितने सारे भी स्टूडेंट हमारे साथ इस लाइव सेशन में जुड़े हुए हैं और वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो उनसे एक आखिरी रिक्वेस्ट हम करना चाहते हैं कि आप सभी स्टूडेंट वीडियो को लाइक कर दीजिए। एक सेकंड का समय लगेगा मात्र, हम आपके लिए घंटों समय दे देते हैं, लेकिन आप हमारे लिए एक सेकंड समय निकाल करके इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर एक सेकंड और ज़्यादा है तो आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास, अपने ग्रुप्स में शेयर भी कर दीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट Target Board चैनल के साथ जुड़ सकें और आपको आपको भी पढ़ने में मजा आ जाए। तो जल्दी से लाइक करके शेयर कर दीजिए और उसी के साथ 80 नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए कि किस देश को भूकंपों एवं ज्वालामुखियों का देश कहा जाता है। तो हम आपको पिछले दिन भी यह प्रश्न बताए थे कि भूकंपों और ज्वालामुखियों का देश जापान को कहा जाता है। 80 का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। तो 80 का ए ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। तो इसी के साथ आज का यह जो सेशन था 80 क्वेश्चन का, यह समाप्त हो जाता है। और जिस तरह के क्वेश्चन हम आपसे यहाँ पर पूछे, सेम टू सेम इसी तरह के क्वेश्चन 80 क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछा जाएगा। और 80 में 80 का जवाब नहीं देना है, बल्कि 80 में 40 क्वेश्चन का ही जवाब देना है। अगर 40 का सही जवाब दे देते हैं तो समझिए कि आपका 100% सही है। तो उम्मीद करते हैं कि आज का यह क्लास बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन लगा होगा, मज़े से आप लोग क्लास किए होंगे। तो अगर आप लोग ज़्यादा तैयारी किए हैं, अच्छे तरीके से पढ़ाई किए हैं, अच्छे तरीके से इस लाइव टेस्ट में ज्वाइन हुए हैं, तो जल्दी से बताइए कि 80 में कितना सही आपका हुआ है। बिल्कुल ईमानदारी से बताइएगा कि 80 में कितने प्रश्न का सही जवाब आप लोग दे पाए हैं। तो चलिए फटाफट से आप लोग नीचे कमेंट करिए। और इसी के साथ हम आपको एक बार फिर बोलेंगे कि डिस्क्रिप्शन में जाइए और जीके सागर चैनल का लिंक दिया हुआ है और जीके सागर चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से डिस्क्रिप्शन में जा करके। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक भी करिएगा, अपने दोस्तों के बीच शेयर भी करिएगा और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।